अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपको चेक प्रिंट से बेबी टॉप बनाकर दिखा रही हूँ। ये मैं पाँच से छः साल की बच्ची के लिए बना रही हूँ। और इस तरह के टॉप बनाने के लिए हमें तकरीबन डेढ़ से दो मीटर कपड़े की ज़रूरत होती है। डेढ़ मीटर इसमें कपड़ा अगर बड़े बड़े अर्ज़ का है डेढ़ मीटर, वरना अगर छोटे अर्ज़ का है तो दो मीटर इसमें फैब्रिक लगेगा। ये अम्ब्रेला कट नीचे इसका बॉटम मैंने बनाया है घेर, और इसी की कटिंग और stitching मैं आप पे आपको दिखा रही हूँ। तकरीबन ये बड़े अर्ज़ का कपड़ा है मेरा, तो ये डेढ़ मीटर इसमें लगा है। तो सबसे पहले हम इसके लिए योक तैयार करेंगे। इधर से पहले हम चौड़ाई ले लेते हैं इसकी बारह, ये हम लेंगे बारह इंच और ऊंचाई लेंगे हम ग्यारह इंच। ये फ्रंट और बैक दोनों साइड की योक है। आप चाहें तो बिल्कुल चौकोर पीस भी ले सकते हैं। अब इसकी ऊंचाई ये देखें, ये चौड़ाई है बारह इंच और इसकी ऊंचाई जो है वो अगर हम हाफ करें तो साढ़े पाँच इंच है, यानी कि टोटल मैंने ग्यारह इंच लिए फ्रंट और बैक के लिए। मैंने इसको फोर फोल्ड कर दिया है। अब इसकी सबसे पहले नेक कटिंग करेंगे। बैक साइड की मैं दो इंच पर इसकी नेक कटिंग, ढाई इंच पर नेक कटिंग कर रही हूँ। इसमें मैंने बैंड लगानी है। पहले हल्की सी कटिंग करेंगे। ये फ्रंट बैक के लिए दोनों साइड की कटिंग है। अब मैं फ्रंट हिस्से को अलग करूँगी। अलग करने के बाद इसके दो हिस्से करने हैं। फ्रंट ओपन है और इसमें दो इंच मज़ीद गहराई की नेक, डेढ़ इंच नेक मैं कटिंग कर रही हूँ। अगर हमें और ज़रूरत महसूस हो तो हम और कर लेंगे, वरना दो इंच की ये गहराई की मज़ीद और नेक कटिंग होगी, यानी टोटल इसकी गहराई जो है वो ढाई इंच होगी। अगर हम इसको जब मैंने लगाया तो हाफ इंच और कटिंग किया था, यानी टोटल नेक की गहराई ढाई इंच और हाफ ढाई इंच इसकी चौड़ाई है, बारह इंच इसकी टोटल योक की चौड़ाई है और ऊंचाई इसकी ग्यारह इंच है, यानी कि हाफ साढ़े पाँच इंच। अब नीचे का घेर हम कटिंग करेंगे। उसके लिए हमें एक कॉर्नर बनाना है। कपड़े को बिछाएंगे और उसको इस तरह से फोल्ड करने के बाद हम योक का अंदाज़ा लगाएंगे, क्योंकि आर्म होल का कुछ हिस्सा नीचे के घेर में कटिंग होगा तो हमें थोड़ा सा इजाफी लेना है। ये देखें, जितनी हमें रखने के बाद तिरछी चौड़ाई आ रही है, इसी पे हम निशान लगाते हैं और जब हम इसे गुलाई करेंगे तो यकीनन ये बड़ी हो जाएगी, तो उसमें हम आर्म होल भी कट करेंगे। ये नौ इंच मेरी लेंथ बन रही है योक के हिसाब से। अगर मज़ीद हमें और चौड़ाई की ज़रूरत हो तो हम और ज़्यादा कर सकते हैं।
नौ इंच लंबाई पे मैंने एक ये सर्कल बना रही हूँ मैं। कर्व लाइन बनाई है, ये हर तरफ़ से नौ इंच ही रहेगा। अब मैं आपको ये दिखाती हूँ कि जब हम इसको रखेंगे इसके ऊपर तो ये हमारा तकरीबन डेढ़ इंच फालतू बढ़ गया है। इसमें से डेढ़ इंच का हमारा और आर्म होल कट होगा नीचे की साइड से। अब यहाँ से भी हम थोड़ी सी तिरछी ये कटिंग करेंगे और आप यहाँ से देखें, इस तरह से ये आर्म होल कट होगा। आर्म होल कट करने से पहले हम नीचे के घेर की लेंथ ले लेते हैं सत्रह इंच। सत्रह इंच लेंथ पर मैंने इसको कटिंग करना है। तकरीबन ये बीस से इक्कीस इंच की ये टॉप तैयार होगी। बेबी गर्ल के लिए बना रही हूँ, पाँच से छः साल की एज के लिए मैं बना रही हूँ ये। और ये बहुत लॉन्ग नहीं होती, अगर आप लॉन्ग करना चाहें तो इसे मज़ीद नीचे का घेर आप और लंबा कर सकते हैं। ये पहनने के बाद तकरीबन ये हिप तक ही आएगी, थोड़ा सा नीचे रहेगा ये इसका राउंड। ये ट्राउज़र जीन्स पर पहनने के लिए टॉप्स बहुत अच्छी लगती है इस तरह की। अब आप ये देखें, नीचे का ये मेरा बैक साइड का मैंने घेर तैयार कर लिया, फ्रंट साइड का ओपन होगा। आप दे देखें कि सीधी साइड मैंने साइड में रखी है इसकी बैक की, जबकि मैं फ्रंट जब कटिंग करूँगी तो ये सीधी वाली साइड जो है मैं सेंटर में रखूँगी। अब ये एक हिस्सा बैक का कटिंग हो गया। अब आप ये देखें, ये छः इंच गहराई का हमारा आर्म होल कट हुआ है। अब हम एक और इसकी लेंथ ले रहे हैं, इसी तरह से कॉर्नर बनाएंगे और इसी के ऊपर रखे। देखें, इस दफ़ा मैंने जो ये सीधी साइड है ये सेंटर में रख रही हूँ, जबकि बैक साइड की जो है वो रेब है सेंटर में और सीधी साइड जो है वो साइड में जा रही है। ये आर्म होल डेढ़ इंच चौड़ाई और डेढ़ इंच लंबाई का तैयार हुआ है। ये मेरे पास इस वक्त कपड़ा ज़्यादा है, लेकिन मैं आपको पूरा पूरा हिसाब जो बता रही हूँ वो डेढ़ इंच का बता रही हूँ, डेढ़ मीटर का बता रही हूँ। अब आप ये देख सकते हैं, ये ये हमारा स्लीव्स है। स्लीव्स की लंबाई मैंने सत्रह इंच और चौड़ाई छः इंच ली है और ढाई इंच पर आर्म होल कट की है। और ये एक पट्टी मैंने ली है जो फ्रंट पर हमें हमारी बटन पट्टी बनेगी। ये देखें ढाई इंच चौड़ाई की है और इक्कीस इंच लंबाई की पट्टी ली है मैंने।
ये मैंने फ्रिल के लिए पट्टियाँ कटिंग की हैं, तीन इंच चौड़ाई की हैं ये। तैयार होने के बाद पौने तीन इंच लेनी है आपने तो ये तक, तकरीबन तैयार होने के बाद हमारी दो इंच की पट्टी तैयार होगी। इस पट्टी को मैंने पीको पहले से कर लिया है और अब मैं आपको इसकी चुने दिखा रही हूँ। मैं आपको थोड़ी ऊपर से और थोड़ी नीचे से दिखाऊँगी, पूरी पट्टी की चुने नहीं दिखा रही हूँ मैं आपको। तो हम इस तरह से कपड़ा खिसकाते जाते हैं चुने डालने का, ये एक आसान तरीका होता है। अब मैं इन चुनों को मैं आपको पट्टी का एंड दिखा रही हूँ। मैंने काफ़ी ज़्यादा लंबी पट्टी ली है, तकरीबन आप दो से तीन मीटर तक के आपको पूरे अर्ध में से आपको तीन पट्टियाँ लेनी होंगी, उसमें आप ये चुने वाली पट्टी बना सकते हैं। अब मैं ये फ्रिल लगाने से पहले इसको शोल्डर तैयार करने हैं जोड़ने के बाद, जो योक तैयार की थी, ये ढाई इंच चौड़ाई की पाँच इंच चौड़ाई की और ढाई इंच गहराई की नेक है, क्योंकि आपने देखा होगा कि हमेशा हम योक को डबल करके कटिंग करते हैं तो इसलिए मैं ढाई इंच दिखाती हूँ। जब हम खोलते हैं तो फिर वो पाँच इंच हो जाता है। अब सबसे पहले हमें ये फ्रंट से ये फ्रिल लगानी स्टार्ट करनी है। और जब हम बिल्कुल कॉर्नर पर आएँगे तो यहाँ पर चुनों को गहरा कर देंगे थोड़ा सा, क्योंकि फ्रिल जब ये बाहर की साइड पर फैलती है तो इसे खिंचाव आएगा अगर हम यहाँ पर गहरी चुने नहीं डालेंगे। कॉर्नर पर हमें चुने और ज़्यादा मज़ीद गहरी करनी है। ये देखें, ये कॉर्नर पर आकर मैंने फिर चुने थोड़ी गहरी कर ली हैं और इस कॉर्नर पर से भी कपड़ा इकट्ठा करके चुनों को गहरा किया जा रहा है। ये फैब्रिक जो है, ये शर्ट्स का फैब्रिक है जो बॉयज़ शर्ट के लिए हम, हमें बाज़ार से आसानी से मिल जाता है। थोड़ा सा वॉश एंड वेयर में भी है, प्योर कॉटन नहीं है और थोड़ा सा रेशमी टाइप का है, तो थोड़ा कॉटन होता है, इसमें मिक्स होता है जिसे हम वॉश एंड वेयर कहते हैं। कॉटन और रेशमी धागा जो है इसमें मिक्स होता है। तो इसका फ़ायदा ये होता है कि इस तरह के जो फैब्रिक होते हैं उनको हमें ज़्यादा आयरन करने की ज़रूरत नहीं होती। अब ये योक जो है मैंने फ्रंट से स्टार्ट की थी और फ्रंट पर लाकर ही इसे ख़त्म कर दिया है। बची फ्रिल को मैंने कटिंग कर दिया है, ये मुझे कहीं और काम आ जाएगी। अब नीचे के घेर पर मैं आपको इसे जोड़ कर दिखाती हूँ। पहले फ्रंट के घेर में इसके जोड़ रही हूँ। अब आप ये देखें, एक साइड की आर्म होल कटा हुआ है, आर्म होल वाला हिस्सा साइड में जाएगा। ये सेंटर में से मैं स्टार्ट कर रही हूँ। अब ये देखें, आर्म होल वाला हिस्सा ये साइड में जुड़ गया है।
अब ये खोल कर दिखा रही हूँ, देखें फ्रिल ये सेंटर में आ गई है इस तरह से। दूसरी साइड भी बिल्कुल इसी तरह से हमें जोड़नी है। ये सीधा हिस्सा नेक वाली साइड पर और आर्म होल वाला हिस्सा जो है वो दूसरी साइड पर आएगा। फ्रिल को अंदर की साइड पर फोल्ड करने के बाद हम इसको डायरेक्ट जोड़ते हैं। इसके बाद अब ये हम बैक वाली साइड भी इसी तरह से जोड़ेंगे। इसमें फ्रिल लगी हुई है योक में और आप देखें फ्रिल को मैंने अंदर की साइड पर फोल्ड कर दिया है। और इसको हमें नाप नाप के देखना होता है कि हमारा ये नीचे का घेर अगर किसी वजह से छोटा पड़ जाता है तो हम इसमें मज़ीद और कटिंग करेंगे ताकि ये इसके साइज़ का हो जाए योक के बराबर। अब ये देखें, ये पूरे का पूरे हमारे फ्रंट बैक जुड़ गए। दो हिस्से फ्रंट के हैं और एक हिस्सा बैक का। अब इस स्लीव पर मैं आपको दिखा रही हूँ, इसमें मैंने पिको कर लिया है पहले से और अब मैं लास्टिक लगा के दिखा रही हूँ। ये फ्रिल वाले स्लीव्स हैं, सिंपल से ये स्लीव्स हैं। ये टॉप पूरी ही बहुत ही आसान और सिंपल टॉप है, इसकी कटिंग भी आसान है, कोई इतनी मुश्किल नहीं है, आप देख सकते हैं। और लेकिन इस तरह के ड्रेसेस बच्चों को पहनकर बहुत अच्छे लगते हैं। आप समर विंटर दोनों सीज़न में पहना सकते हैं। फुल स्लीव्स ये टॉप है, ये देखें, ये फ्रिल वाले बाजू इस तरह से बनते हैं फुल स्लीव में। अब मैं ये स्लीव भी आपको जोड़ कर दिखा रही हूँ। ये देखिए, फ्रिल को मैंने अंदर की साइड पे फोल्ड कर दिया है और जब हम इसको सीधा करेंगे तो ये बाहर की साइड पर चली जाएगी। और इस तरह से ये स्लीव भी जुड़ गया है। अब सिर्फ इसकी साइड की सिलाई है। ये देखें, ये देखें घेर के अंदर कुछ आर्म होल का हिस्सा आया है, तभी इसकी ये वाली शेप आती है। अब इसकी साइड की सिलाई भी साथ कर लेते हैं। ये हर चीज़ पेयर में होती है, यानी दो दो होती हैं, दो साइड्स होती हैं, दो स्लीव्स होते हैं, दो आर्म होल। लेकिन मैं आपको वीडियो में सिर्फ एक एक साइड ही दिखाती हूँ। ये फ्रिल के स्लीव जो है आमतौर पे पाँच से छः साल की बच्ची का साइज़ जो है वो पंद्रह इंच, पंद्रह से सोलह इंच होता है, लेकिन मैंने इसको थोड़ा सा ज़्यादा इसलिए रखा है, जब हम इस तरह से फ्रिल बाहर की साइड निकालते हैं तो एक डेढ़ इंच हम फालतू लेते हैं।
अब ये साइड की सिलाई की जा रही है स्लीव के बाद। और इसके बाद अब ये बैंड लगा कर दिखाती हूँ मैं आपको इसमें। ये देखें। बैंड से पहले सॉरी मैं आपको ये इसकी पट्टी भी अभी नहीं दिखाई है, पट्टी और लगा कर दिखाती हूँ। ये बटन पट्टी है साइड में। ये उल्टी साइड पर लगेगी पट्टी और सीधी साइड पर पलटी जाएगी। अभी देखिए मैंने इसमें कोई पेपर बुकरम या कोई चीज़ नहीं लगाई है, अगर लगाना चाहें तो लगा भी सकते हैं। इसकी अगरचे ज़रूरत नहीं है, जब हम शर्ट्स बनाते हैं तो इसमें लाजमी लगाते हैं। ये चौदह इंच लंबाई और चार इंच चौड़ाई का मैंने पेपर बुकरम का ये पीस लिया है। इस पर मैं आपको इसकी बैंड कट करके दिखाती हूँ। एक इंच नीचे से छोड़ दिया, एक इंच साइड से, और इस पर हम एक बोर्ड शेप में एक हमें लाइन लगानी है। और नीचे से हमने इस तरह से पकड़ कर इसे शेप देना है। ये देखिए, अब हम इसको अपने जो हमारी नेक लाइन है उसके मुताबिक हम साइज़ लेंगे। साइज़ लेने के बाद अगर हमें लगता है कि ये बैंड हमारी बड़ी है तो हम फालतू इसको कट कर देंगे। उसके बाद हमने ये पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद नीचे छोटे छोटे कट्स लगाने के बाद हमें इसे आयरन करना है। ऊपर की साइड फोल्ड करके, अंदर की साइड हमें इस तरह फोल्ड करके आयरन करना है। अब आप ये देखें, दो पट्टियाँ तैयार हो गई हैं, एक नीचे वाली एक ऊपर वाली। अब इन दोनों को हमें साथ मिलाकर जोड़ देना है। एक सिलाई हम ऊपर की साइड पर करेंगे। इससे पहले हमें छोटे छोटे ये कट्स लगाने हैं ताकि हमें इसमें किसी किस्म का कोई खिंचाव ना आए, फिनिशिंग आए बहन के अंदर। अब एक ऊपर वाले कपड़े पर हम सिलाई लगाएंगे।
अब ये देखें, उल्टी साइड पर मैंने ये लाइनिंग वाले हिस्से को जोड़ना है और उसको पलट कर फिर हमें सीधी साइड पर हमें पेपर बुकरम वाले हिस्से को सिलाई करना है। पहले मैंने नेक के साथ इस पूरी बैंड को साइज़ लिया है। साइज़ लेने के बाद फिर लगाना शुरू करते हैं, वरना ये ज़्यादा बड़ी भी ना हो, थोड़ा बहुत बड़ा होता है तो हम इसे कट करके अलग भी कर सकते हैं। ये देखें, ये लाइनिंग हमारी जुड़ गई है उल्टी साइड पर। अब हम इसको, ये देखें, पहले बैंड की साइड सिएंगे। आप ये देखें, बैंड लगाने का बिल्कुल आसान तरीका होता है। इसकी ये कहीं से घट बढ़ जाए तो हम थोड़ा सा कटिंग करके इसको ख़त्म ख़त्म भी कर सकते हैं। दूसरी साइड भी अब इसी तरह से तैयार की जाएगी। अब यहाँ पे थोड़ी सी बैंड ज़्यादा है मेरी, लेकिन मैं इसको इसके बराबर बैलेंस करके फालतू पेपर बुकरम को कट कर दूँगी। अब इसको इस तरह से पलट कर सीधा करना है। दूसरी साइड भी। अब डायरेक्ट ऊपर से सिलाई करेंगे। और इस तरह आप ये देखिए कितनी आसानी से ये हमारी बैंड तैयार हो जाती है। आसान सी ये टॉप है, चाहें तो आप घर में बना सकते हैं। ये जैसे कि मैंने आपको बताया, ये शर्ट का कपड़ा था जो बॉयज़ शर्ट के लिए यूज़ होता है, बआसानी बाज़ार में मिल जाता है। पाँच से छः साल की बच्ची के लिए मैंने इसे तैयार किया है। आसान सी टॉप है। और इसके बाद मैं आपको इसके काज बटन करने के बाद फाइनल करके आपको दिखाती हूँ। ये लीजिए, ये फाइनल हो गई है। अब इसकी फाइनल लुक मैं आपको दिखाती हूँ। बैंड देखें, बहुत प्यारी खूबसूरत इसकी बैंड तैयार हुई है।
अब फाइनली आप इसको देख सकते हैं। ये डिज़ाइन मैंने पिंटरेस्ट से लिया है और बिल्कुल सेम डिज़ाइन मैंने बनाया है ये। उम्मीद है आपको पसंद आएगा। इस तरह की टॉप्स हम छोटे बड़े बच्चों में इसी तरह बना सकते हैं। योक के साइज़ के मुताबिक हमें नीचे का घेर इसका तैयार करना है, जैसे कि आपने देखना है, देखा है, हम जिस साइज़ में चाहें इसे बना सकते हैं। उम्मीद है आपको डिज़ाइन पसंद आएगा।